हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं मधु सिंह राजस्थान से। तो आइए मेरी छोटी सी हरी भरी छत पर आप सभी लोगों का दिल से स्वागत है। और आज मैं आ गई थी हार्वेस्टिंग करने के लिए, क्योंकि करेले हो चुके थे तैयार तो सोचा कि क्यों ना इनकी हार्वेस्टिंग कर ली जाए। और आप भी देखिए और बताइए कि मैं जो टेरेस गार्डनिंग करती हूँ उसका रिज़ल्ट मुझे सही मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और ये देखिए, आज मैं करेले तोड़ूँगी क्योंकि मैंने सोचा कि अगर ज़्यादा फिर छोड़ देती हूँ बड़े होने के लिए तो ये पक भी जाते हैं तो इसलिए आज इनकी बनाई जाएगी सब्ज़ी। तो इसलिए मैं आ गई थी और मैं और सब्ज़ियाँ भी तोड़ूँगी, लेकिन मैंने शुरुआत करेले के पौधे से करी है। और ये देखिए मूली की पत्तियाँ भी तैयार हो गई हैं, तो मैं सोच रही हूँ कि क्यों ना इनको तोड़ करके मूली और पालक की पत्तियाँ मिक्स करके, मैं अधिकतर मूली मूली इसलिए उगाती हूँ क्योंकि अगर मूली खानी होगी तो बाज़ार से तो बहुत मिलेगी, लेकिन मेन तो इनकी पत्तियाँ होती हैं जिनको मैं अधिकतर भाजी में इस्तेमाल करती हूँ। पालक और मूली मिक्स करके मैं इनकी भाजी बनाती हूँ। तो इसलिए आज या तो मैं मूली की पत्तियाँ भी हार्वेस्ट करूँगी और नहीं होगा तो नेक्स्ट टाइम के लिए इसको छोड़ दूँगी। और देखिए इस तरीके से मैं आ गई थी हार्वेस्टिंग करने के लिए। और मैं आपको बताती हूँ कि मैंने क्या-क्या हार्वेस्ट किया है, क्योंकि मैं, मैंने और सब्जियाँ भी तोड़ी थी तो मैं आज अकेली हूँ तो मैं वीडियो भी नहीं बना पाती हूँ सही ढंग से, क्योंकि सब्जियाँ भी तोड़नी होती है, वीडियो भी बनाना होता है। लेकिन मैं आपको एक बार बताती हूँ कि आज मैंने कितनी सारी सब्जियाँ हार्वेस्ट करी। देखिए करेले तोड़ लिए हैं, साथ में बरबट्टी भी तोड़ ली है, यानी कि बोड़ा, और उसके बाद तोड़ लिए हैं बैंगन। तो अब आप कमेंट करके बताएँ कि क्या टेरेस गार्डनिंग अगर अपन करते हैं तो हमको घाटे का सौदा होता है क्या? मुझे तो नहीं लगता है कि टेरेस गार्डनिंग में घाटा लगता है। ये तो बहुत ही अच्छा, क्योंकि मैं मार्केट गई तो मेरे सब्जियों के कान सुन, भाव सुन करके मेरे कान खड़े हो गए। मैं कहा तब तो हमको टेरेस गार्डनिंग में ही मेहनत करनी चाहिए। <laughs>